आज हम इस वीडियो में बात करेंगे magnetic field due to solenoid, ठीक है, magnetic field due to solenoid. तो सबसे पहले solenoid होता क्या है वो हम देख लेते हैं। आपको डायग्राम भी देखेंगे, पहले एक बार solenoid की डेफिनेशन देख ले कि solenoid होता क्या है। ये solenoid is a long coil, एक तरीके की लॉन्ग कोयल होती है, आप देख सकते हैं कोयल की तरह है, ठीक है। Containing a large number of close turns, close turn है, ये टर्निंग है, ठीक है, ऑफ इंसुलेटेड कॉपर वायर। मतलब सिंपली हम बोले तो क्या है, इंसुलेटेड कॉपर वायर को ऐसे टर्न किया गया है, वही क्या है, वही solenoid है। ओके, आप solenoid तो हमें पता चल गया क्या है। ओके, इसके अंदर Magnetic field कैसे होता है वो हमें देखना है, Magnetic field कैसे होता है। तो the magnetic field produce by a current carrying solenoid is similar to a magnetic field produce by a bar magnet. कहने का मतलब क्या है, जो एक bar magnetic magnetic field produce करता है वैसे एक solenoid भी क्या करती है, Magnetic field produce करती है, उसके जैसा ही बिल्कुल, ठीक है। ये बात बोले यहाँ पे। फिर क्या बोला गया है कि magnetic field lines inside a solenoid are in the form of parallel straight line. Okay, कि मैग्नेटिक फील्ड होगा जो किसी solenoid के अंदर, अंदर तो पैरेलल लाइनें मिलेंगी, वहां पे पैरेलल आपको दिखाई दे रही है, बिल्कुल पैरेलल, ठीक है, अंदर की तरफ। तो यहाँ पे पैरेलल लाइन होने की वजह से हर पॉइंट पे हम देखेंगे तो same at all the point inside a solenoid, तो मैग्नेटिक फील्ड है जो सभी पॉइंट पे सेम होगा, बिल्कुल हर जगह, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी, हर जगह क्या होगा, सेम मैग्नेटिक फील्ड होगा। तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि solenoid के अंदर है जो यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है, एक जैसा मैग्नेटिक फील्ड है। ओके, तो यहाँ पे यही चीज हमें बतानी है। एक हम देख लेते हैं, डायग्राम को देख लेते हैं कि देखो डायग्राम में है क्या, डायग्राम में एक्सप्लेन करना पड़ सकता है या पहले वहां पे आ सकता है या कैसे भी घुमा के क्वेश्चन को पूछ सकता है, लेकिन ये सिंपल है, इतने ज्यादा टफ नहीं है। यहाँ पे क्या है, बस एक इंसुलेटेड कॉपर वायर ली गई है, उसको अटैच किया गया एक बैटरी से। ये एक्स एक स्विच है, स्विच को जब भी हम ऑन करेंगे तो करंट फ्लो करेगा, positive to negative current flow करेगा, और जैसे ही करंट इस solenoid के अंदर से पास होगा तो हमें पता है जहां से भी करंट पास होता है वहां पे क्या करेगा, किसी वायर के थ्रू पास होगा तो वो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। तो हमने स्ट्रेट लाइन के थ्रू तो देख लिया था कैसे मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है, तो यहाँ पे क्या है, एक solenoid के थ्रू वो कैसे करेगा वो हम देखते हैं। इसके अंदर हमें क्या दिखाई दे रहा है, पैरेलल लाइनें दिखाई दे रही हैं, ठीक है। तो ये पैरेलल लाइन क्या शो कर रही है कि यहाँ मैग्नेटिक फील्ड क्या है, पैरेलल है और हर एक पॉइंट पे क्या है, सेम है। ये चीज हमें बतानी है। फिर हमें देखना है कि देखो अंदर की तरफ तो सेम है, पैरेलल लाइन है, और ये डायरेक्शन भी हमें याद रखनी है क्योंकि डायरेक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकता है। यहाँ से क्या देखें, साउथ से नॉर्थ की तरफ है, अंदर क्या है, साउथ से नॉर्थ की तरफ, और बाहर की तरफ क्या है, सर्कुलर रिंग है जो नॉर्थ से साउथ की तरफ ये लाइनें आपको पैरेलल लाइनें दिखाई, जो सर्कुलर लाइनें दिखाई दे रही हैं। ओके, बस ये डायग्राम होगा एक्सप्लेन करने के लिए। बाकी जो घुमा फिरा क्वेश्चन पूछेगा उसको हमें पूरा ये टॉपिक रीड करके तभी हम इसके आंसर दे सकते हैं। तो अगर क्वेश्चन तीन नंबर में आता है तो इस तरीके से ये डायग्राम बना के आप ये मेन मेन लाइनें लिख सकते हो उसकी। ओके, अब यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें हम देखते हैं क्या बता रखा है। फिर यहाँ पे बता रखा है ये जो नॉर्थ साउथ पोल है इसको हम बार मैग्नेट से, मतलब इसको हम बार मैग्नेट के से पता लगा सकते हैं कि इसका नॉर्थ पोल कहाँ पे, साउथ पोल कहाँ पे है। देखो एक बार मैग्नेट को इसके पास में लेके जाएँगे, जब हम बार मैग्नेट, ये देखो ये बार मैग्नेट हो गया, इसको जब पास में लेके जाएँगे इसके, तो इसका जो नॉर्थ पोल होगा बार मैग्नेट का, उसको नॉर्थ पोल, जो solenoid के नॉर्थ पोल के पास लेके जाएँगे तो ये क्या करेगा, सेम पोल है जो वो रिपेल ईच अदर करते हैं, तो यहाँ पे ये दूर भागेगा तो हमें पता चल जाएगा कि नॉर्थ पोल है। अगर हम इस नॉर्थ पोल को यहाँ पे लेके जाएँगे, साउथ पोल के पास लेके जाते हैं, तो अनलाइक पोल क्या करेंगे, अट्रैक्ट ईच अदर करेंगे, तो यहाँ पे अट्रैक्शन होगा, तो हमें पता लगाया जा, जाएगा ये इस तरीके से कि कौन सा नॉर्थ पोल है कौन सा साउथ पोल है, बस सिंपली। ओके, अब कुछ इंपॉर्टेंट लाइन और देख लेते हैं हम इस फिगर से रिलेटेड या solenoid से related. The current in each turn of current carrying solenoid flow in the same direction. जो करंट है यहाँ पे देखो, ये खास और इंपॉर्टेंट लाइन है यहाँ पे जो बताई गई है, जो करंट है वो एक ही डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है, ठीक है ना। The current of each turn of current carrying solenoid, मतलब इस solenoid के अंदर, इस solenoid के अंदर क्या है, देखो एक ही डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रहा है, इस तरीके से करंट फ्लो कर रहा है। तो यहाँ पे इस तरीके से क्या बेनिफिट हो गया, solenoid flow in the same direction due to which, जिसकी वजह से the magnetic field produce by each turn, मतलब हर एक जो टर्न मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगी, मतलब ये टर्न जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगी, ये टर्न जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगी, ये जो प्रोड्यूस करेगी, तो यहाँ पे इसकी वजह से क्या होगा, produce by each turn of solenoid add up, तो ऐड हो जाएगा, ठीक है ना। ये क्या हो जाएगा, इन सभी का इसका 1 2 3 4 5, तो ये 5 जो टर्न है इनका सभी का क्या हो जाएगा, मैग्नेटिक फील्ड ऐड हो जाएगा, ठीक है ना। और ऐड होने का मतलब क्या है, स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, पावर बढ़ जाएगी, ठीक है ना। तो giving a strong magnetic field inside the solenoid, तो solenoid के अंदर क्या दे रहा है वो, स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड दे रहा है, वो स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड दे रहा है। ओके, नेक्स्ट क्या है, the strong magnetic field produce inside a current carrying solenoid can be used to magnetize a piece of magnetic material. तो इसके अंदर जो ये मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुआ ना, जो कि स्ट्रॉन्ग है, वेरी स्ट्रॉन्ग है, तो इसको हम यूज करते हैं कैसे, अलग अलग चीजों को मैग्नेटाइज करने के लिए, जैसे सॉफ्ट आयरन रोड को, मतलब इसके बीच में हम आयरन रोड रख देंगे तो वो मैग्नेटाइज हो जाएगी, उसको रोटेट करवा सकते हैं हम, ठीक है। When placed inside a solenoid, जब इन solenoid के अंदर रखी जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसका क्या करते हैं, इसके एप्लीकेशंस में यूज करते हैं इसका, ठीक है। यहाँ पे अंदर रोड रख के इसको हम टर्न करवाएँगे तो वो रोटेट करेगी, ठीक है। इस तरीके से हम उसका बेनिफिट ले सकते हैं। तो ये चीज होगी मोटर वगैरह में इसका बेनिफिट होता है जैसे। तो अब, अब हम देखेंगे कि कुछ खास चीजें और देख लेते हैं यहाँ पे, जो आपको ये तीन चीजें याद रखनी है, ठीक है। तो अब ये छोटी सी बात एक लाइन रहेगी, क्या बता रहा है, the magnet thus formed is called electromagnet. तो इस तरीके से जो मैग्नेट बनता है ना, मतलब हमने यहाँ पे क्या किया, इलेक्ट्रिसिटी पास की है, तो इस तरीके से पास करने से इंसुलेटेड कॉपर वायर के अंदर से जो मैग्नेट बनता है उसको क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेट बोलते हैं। बस सिंपल सी बात है। तो solenoid को यूज किया जाता है इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने के लिए। ओके, solenoid का यूज कहाँ पे होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने के लिए, ठीक है। भूलना नहीं, छोटी छोटी चीजें हैं और इसमें हम कंफ्यूज हो जाते हैं इग्नोर करके इसको, ठीक है।
तो हम यहाँ पे तीन चीजें याद रखनी है solenoid से रिलेटेड। क्या तीन चीजें हैं? The number of turns in the solenoid, कि अगर जितनी नंबर ऑफ टर्न यहाँ पे हमने फाइव देखी थी तो उसको हम ज्यादा कर दे तो क्या होगा, ठीक है ना, उन नंबर ऑफ टर्न को हम ज्यादा कर दे, फाइव की जगह टेन कर दे तो क्या होगा। Larger the number of turn in the solenoid greater will be the magnetic magnetism produce. मतलब जितनी ज्यादा हम टर्न करेंगे ना उतना ही ज्यादा क्या होगा, इलेक्ट्रोमैग्नेट प्रोड्यूस होगा, मैग्नेट प्रोड्यूस होगा मतलब वहां पे, ठीक है ना। जितने ज्यादा उतनी ज्यादा स्ट्रेंथ होगी, जितनी ज्यादा टर्न होंगे, तो ये बात मतलब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। जितनी ज्यादा टर्न उतनी ही ज्यादा स्ट्रेंथ का मैग्नेट वहां पे प्रोड्यूस होगा, ओके। फिर सेकंड बात क्या हमें याद रखनी है, the strength of current in the solenoid, ठीक है ना। इसके अंदर क्या होगा, larger the current pass through the solenoid, मतलब यहाँ तो टर्न की बात हो रही थी, जितनी ज्यादा टर्न करेंगे उतनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग मैग्नेट। अब यहाँ पे क्या है, लार्जर द करंट, जितना ज्यादा हम करंट पास करेंगे उसके अंदर, ठीक है ना, जितना ज्यादा करंट पास करेंगे stronger will be the magnetic field, उतने ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड होगा, ठीक है। तो ये दोनों ही नंबर ऑफ टर्न और करंट दोनों ही क्या डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। टर्न ज्यादा तो स्ट्रेंथ ज्यादा, करंट ज्यादा तो मैग्नेटिक स्ट्रेंथ ज्यादा, ठीक है ना। अब थर्ड वाले को देख लेते हैं, the nature of core material. Core material मतलब जिस जो भी हम जिस भी मटेरियल का वहां पे रखेंगे या solenoid यूज करेंगे, ठीक है ना, यूज इन मेकिंग solenoid, मतलब solenoid को यूज करने की बात, रखने की बात नहीं हो रही है, मतलब वो जैसे कॉपर वायर थी हमने यहाँ पे यूज की, कोई और वायर यूज करेंगे, इस तरह की बात हो रही है। The use of soft iron rod as a core in a solenoid produces strongest magnet. ये बोल रहे हैं कि जब हम solenoid बनाने के लिए एक सॉफ्ट आयरन रोड यूज कर रहे हैं ना, वहां पे उसके बीच में रख रहे हैं, सॉफ्ट आयरन रोड यूज कर रहे हैं एज ए कोर, उसके वहां पे रख रहे हैं, तो उससे और भी ज्यादा क्या होगा, स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिज्म होगा, मतलब स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा वहां पे, ठीक है। तो ये तीन चीज याद रखनी है। सो जो टर्न है ज्यादा तो मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा, करंट ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा, और जो सॉफ्ट आयरन रोड अगर हम वहां रख देंगे तो भी क्या होगा, स्ट्रॉन्गेस्ट मैग्नेटिज्म हो जाएगा वहां पे, ठीक है। बस इतनी सी चीजें हैं, ये मेन मेन लाइनें मैंने टिक करके तुम्हें बताई हैं, यही मतलब इससे ज्यादा solenoid में नहीं है, ठीक है। इसी से क्वेश्चन घुमा फिरा के आ जाएगा, solenoid से आएगा। तो डायग्राम तुम्हें याद रखना, डायग्राम एक्सप्लेन करना तो कुछ नहीं करना, बस यही बताना है। हमने एक बैटरी अटैच कर रखी है, ये एक solenoid है, solenoid है जिसके साथ वो अटैच है, और यहाँ से करंट जब पास होता है तो वो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है। तो किस तरीके से होता है, अंदर की तरफ पैरेलल होता है, बाहर सर्कुलर रिंग की तरफ फॉर्म में होता है, अंदर डायरेक्शन साउथ टू नॉर्थ होती है, बाहर की तरफ नॉर्थ टू साउथ होती है। इतना बताओ, उसके बाद बता दो कि हम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके हैं, ठीक है, ये चीजें बता दो बस। Okay, thank you.